जाहिंद इस वीडियो में बात करेंगे railway group D द्वारा जो answer की launch किया गया है इसके बारे में बात करेंगे सबसे पहले वीडियो को follow आज करिएगा यहाँ पर देख लिए answer की जो launch किया गया है इसमें अब बहुत से लोगों को समझ में नहीं आ रहा है तो यहाँ पर आपके समझ जाने के लिए इस भासे में लिक दिया हूँ इदम सिंपल भासे में लिखा हूँ अब यह आपको अच्छे तरह से समझ में आ जाएगा कि इसमें क्या क्या दे रखा हैं देखिए इसमें हम चार टाफिप के बात करेंगे सबसे पहले बात करेंगे answer की के बारे में उसके बा करते हैं उसके बाद one of the one of the question objection पर करेंगे तो उसके लिए इसमें फी रखा गया आपको free नहीं है इसमें आपको पैसा देना पड़ेगा अभी बात करेंगे फिर दिया है mode of payment of fee यानि कि जो है objection के लिए आपको कैसे फी को है installment यानि कि debit करना है इस वीडियो में बात करेंगे यानि कि आपको अच्छे से सब कुछ यहां पर समझ में आ जाएगा देखिए सबसे पहले इंसर की की बारे में बात करते हैं तो देखिए इसका जो इंसर की अपडेट रहेगा ठीक है यानि पाच दिन छे दिन साथ दिन आठ दिन यानि कि इसमें फिक्स नहीं दिया है कि जो एंसर की है वह कब से कब तक जो है अपडेट रहेगा इसके साइट पर ठीक है यानि कि इसमें नहीं दिया है लेकिन इस पर यह दिया है अब्जेक्शन अगेस्ट दा कोस्टन ठीक है यानि कि यदि आपके प्रस्ण पर डाउट है यानि कि रेलिवे द्वारा दिये गए कोस्टन पर यदि आपको डाउट है तो उस प्रस्ण पर जो है आप अपना अब्जेक्शन कर सकते हैं लेकिन अब्जेक्शन का जो टाइम दिया है 15 discover को सुबह के 10 जहे के बार यानि एक दिन में आप अपना इंसर की चेक करिए इंसर की अभी अप्डिट रहेगा उसके बाद यहां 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 पर आपको futures living of questions paper नानी कि जो को अब्जेक्शन कोछशन जो है वह जो है लिमिट है कि 19 अक्टुबर के बीच में ही जो है आपको objection करना यानी कि 15 अक्टूबर से 19 अक्टूबर के बीच में जो है आप अपना question और अब्जेक्शन कर सकते हैं यह दिए जिस question पर आपको doubt है कि यह question गलत है तो आप उस पर objection कर सकते हैं यानि कि आपको बताते हैं कि चार दिन का समय दे रही है उसके बाद one of question view for यहां पर दिया है देखे one question for objection pad भी यानि कि आप यदि किसी question पर objection कर रहे है तो उसकी लिए फी रखा गया है वो फी कितना है तो 50 रुपिय है प्रतिये question के लिए यदि एक question पर यदि आपका objection करना है तो उसके लिए 50 रुपिय लग रहा है लेकिन देखिए इस पर फीस इसलिए रखा गया है क्योंकि यहां पर objection के लिए फी नहीं रखा गया होता है तो सभी लोग objection करते ठीक है इसलिए railway यहाँ पर फीज़ो है रख दिये लेकिन एक point और समझ लिजिए यदि आपका question सही पाया गया और railway का question गलत पाया गया तो आपका जो पैसा है वो रिटर्न हो जाएगा यानि कि जो 50 रुपे दे रहे है वो आप पर रिटर्न हो जाएगा एक question के लिए 50 रुपे दो question के लिए 100 रुपे तीन question के लिए 1.500 रुपे यानि कि जितना question पर objection करेंगे 50 रुपे बढ़ते जाएगे यदि question आपका सही हो जा रहा है railway का गलत हो जा रहा है तो आपका पैसा रिटर्न हो जाएगा उसके बाद mode of payment of fee यानि कि आपको objection question के बैंक का debit card है तो आप वहाँ पर debit कर सकते हैं देखिए सबसे पहले बात करते हैं तो यह दिमाल लिए आपके पास UBI, SBI, CBI, HDFC, bank का बदोड़ा है, SBI, ICCI, जो भी bank है ठीक है आप वहाँ पर जाकर जो है आपको उस credit से आपना debit कर सकते हैं यानि कि जो आपका credit card है उससे आ यहाँ पर समझ लीजिए कि एक question के लिए आपको 50 रिपे देना अनिवार यह यह नहीं है कि आप objection करें तो free में कर रहे हैं आपका पैसा लगेगा ठीक है objection पर question करेंगे तो आपके लिए पैसा रखा गया है लेकिन यहाँ पर बात करते हैं कि कैसे करेंगे तो RRB के site पर जा question पर out हो गया तो वहाँ पर उस question पर जैसे खोलेंगे last में submit करेंगे तो वहाँ पर दे देगा ठीक है कि फी जो है आप payment कीजिए ठीक है यदि आपका question सही पाया गया तो आपका पैसा return हो जाएगा नहीं पाया गया गलत होगा तो आपका पैसा return नहीं होगा यहाँ तक तो आपको सबको समझ में आ गया होगा तो friends मिलते हैं एक लिए next video में तब तक के लिए thank you जाहिंद जाय वारत